सर आज के वक्त की सबसे बड़ी समस्याओं में से एक बन के आ रहा है और या विश्व के मौतों का दूसरा सबसे बड़ा कारण बना है भारत देश में साड़े बारा परसेंट क्रोथ रेट के हिसाब से कैंसर के मरीच बढ़ रहे हैं सन 2020 तक 19 लाख लोग कैंसर से इंफेक्ट हो चुके हैं और कहीं कैंसर के शिकार हो चुके हैं 8 लाख मौतें कैंसर से हो रही है हर दो में से एक महिला जिसको कैंसर है उसकी डेथ हो रही है खास तोर से ब्रेश्ट कैंसर के प्रेशेंट से मैं इसी सोच से मैं इसी आकड़ों को देखके आपके सामने ये वीडियो लाया हूँ नमस्कार साथियों डॉक्टर उमंग खरना उम्योपर्थी क्लीनिक के स्टोग्रेम में स्वागत है साथियों आज कभी से गंभीर है गंभीर इसलिए है कि आपने जिस आइकन को देखकर इस वीडियो को क्लिक करा होगा लिंक को क्लिक करा होगा देखने के लिए तो जाइड सी बात आपका कोई परिजन परिशान होगा ये वीडियो साथियों उसी उमीद को देने के लिए है हो सकता है इस वीडियो में जो दवाएं बताई गई हैं वो आपके मर्ज को बिल्कुल ठीक न कर पाएं अगर इनिशल स्टेज में कैंसर है तो यहाँ दवाएं ठीक करने में भी समर्थ हैं और इनिशल स्टेज पार कर गया है कैंसर फाइनल स्टेज में है तब भी यहाँ दवाएं पैलियेशन के तौर पे आपके मरीज को रहाद देने में समर्थ हैं एक बात पक्की है, हुम्योपेथिगा लगभग कोई साइड इफेक्ट नहीं होता तो इन दवाओं से आप अपने मरीज को अराम दे सकते हैं अपने परिजन को अराम दे सकते हैं उनकी परिशानियों को कम कर सकते हैं बहुत इंपार्टेंट वीडियो है सर्थ और मैं आपसे अपील करूँगा मैं कभी किसी वीडियो में नहीं करता शुरू में मैं अपील करूँगा इस वीडियो को शेयर करें समाज के लोगों तक पहुँचे उन लोगों तक पहुँचे जिनको इस वीडियो की इन दवाओं की जानकारी की आवशकता है कैंसर एक ऐसी समस्या भारत वर्ज में जो 12.5% रेट के साथ से ग्रोथ कर रही है यानि कैंसर की ग्रोथ का रेट 12.5% है हर 8 मिनिट में एक वर्थी की कैंसर से मौत हो रही है साड़े आठ लाख लोगों को कैंसर हो रहा है हर ब्रिष्ट कैंसर के होने वाली दो महिलाओं में से एक महिला की मौत हो रही है तो बहुत बड़ी समस्या है साथ हुए आज आप रतन टाटा अस्पताल चले जाओ मुंबई में आप कहीं भी चले जाओ राजीब कांधी चले जाओ दिल्ली में आपको जल्दी सीट नहीं मिलेंगी इत्ते तेजी से कैंसर के मरीज पढ़ रहे है तो सातियों उस वक्त में यह वीडियो और इंपॉर्टेंट हो जाता है तो हमने फैसला करा है आपको इस समस्या में कुछ ऐसी दवाए बताने का कि जो आपको आराम दें आपको रिलीज दें सन 2020 तक लगभग 19 लाख कैंसर के मरीज हो चुकी है 7.5 लाख मरीज प्रतिभर्ष के साब से कैंसर के बढ़ रहे है सबसे पहले सातियों जान लेते हैं कैंसर होता क्या है Cancer साथियों आपकी भीमारी की वहाँ state होती है आपके शरीर की जब किसी मरीज के कोशिकाएं यानि cells uncontrollably divide करने लगते हैं और वहाँ जो divided cells होते हैं वहाँ आपके body के अने parts में through lymph और through blood transmit होके body के अन parts के cell को भी effect करने की छमता रखते हैं वहाँ ही cancer cells होते हैं Cancer साथियों विश्व में दूसरा सबसे बड़ी मौत का कारण होता है बात कर लेते हैं symptoms की साथियों symptoms cancer के हर मर्ज के अलग-अलग होते हैं weight का loss होना, गले का खराब रहना, खाएने का digestion ना होना, blood की कमी होना feverish बने रहना इस तरह तमाम जितने मर्ज होते हैं उतने उसके symptoms होते हैं लेकिन साथियों, symptoms का manifestation cancer में होता आवश्य है बात कर लेते हैं साथियों कारणों की cancer का साथियों कारण यहां होता है कि जब आपके जो cells होते हैं उसमें genes होती हैं और genes में DNA होता है इन genes में set of instructions होते हैं कि उस visist कोसिका को आपके body में अपने जीवांतर में, अपने जीवन में कैसे behave करना है कब divide करना है, कब grow करना है यह पूरे instructions DNA की chain के form में आपके genes में होते हैं जब इन genes का mutation हो जाता है और यह instructions disturb हो जाते हैं वही आपकी कोसिका के cancer का initiation होता है, शुरुवात होती है normally यहां तीन तरह से शुरू होता है पहला होता है जब uncontrolled division शुरू हो जाता है हमारे body की हर कुसिका को पता होता है कि कब उसे divide होना है जब इस gene में mutation हो जाता है, इसके DNA की chain disturb हो जाती है तो हमारे cell को body के यहां नहीं पता रहता कि उसे कब divide होते हैं और वो uncontrolled division करता रहता है तो यहां एक कारण होता है cancer का दूसरी इस्थिती वो आती है जिसमें DNA repair genes होती है जब कहीं पर आपका DNA damage होता है तो वो DNA repair genes उसको repair करती है कभी कभी यहां होता है कि यहां जो repair करने की DNA genes पर जो information होती है यहां disturb हो जाती है और जो damage gene होती वहां repair नहीं हो पाती और दूसरी अगली gene अगले cell की disturb हो जाती है यहां एक बात होती है आपके DNA को disturb करने की और cancer को cause करने की तीसरी इस्थिती वहां आती है कि हर cell को पता होता है कि उसे किते वक्त जीवन है उसका उसके बाद वहाँ cell destroy हो जाता है कभी कभी आपके gene में mutation हो जाता है किसी मरीच की और वहाँ cell अपने जीवन से जीवन काल के बाद abnormally divide करने लगता है वहाँ यह भूल जाता है कि उसकी अब जीवन खतम हो गया तो एक कारण यहां होता है आपके cancer के शुरू होने का इस प्रकार से यहां तीन कारण होते हैं जो आपको cancer की शुरूवात होते हैं इस प्रकार से साथियों यहां तीन तरह की driver genes होती है पहली case की जो हमने आपको बताई प्रोटो अंको जीन्स कहते हैं दूसरे जो आपने आपको reason बताया उसको DNA repair genes कहते हैं और तीसा जो हमने बताया immune suppressor genes कहते हैं इस तरह तीन driver होते हैं जो cancer causing agents होते हैं cancer साथियों कई प्रकार का होता है जिसमें carcinoma, sarcoma, leukemia, lymphoma इस तरह तमाम तरह के cancers होते हैं carcinoma साथियों जो cancer होता है वहाँ भी कई प्रकार का होता है चाहे वह अडिनो कार्सिनोमा हो, squamous cell carcinoma हो, epithelial cell carcinoma हो epithelial cell carcinoma साथियों जो outer most layer होती है हमारे बाड़ी की epithelial cells की होती है उसमें जब cell division उसके outer part में या inner layer में epithelial cell के अगर division disturb होता है तो उसको epithelial cell carcinoma कहते हैं epithelial cells के नीचे squamous cells होते हैं जब squamous cells का division disturb होता है तो squamous cell carcinoma कहा जाता है Transitional cell carcinoma होता है जो की urinary bladder या उस तरह के organs को जो tissue outline करता है carcinoma epithelial cells जो outline करते हैं जिनके change of size होता है जैसे urinary bladder हो गया है इस तरह के जो tissue होते हैं इनमें Transitional cell carcinoma होता है इसके अलावा leukemia यानि की blood cancer, blood tissue में जब दिक्कत आती है abnormal division होता है तो उसको blood cell carcinoma यानि leukemia कहा जाता है Sarcoma साथियों जब आपके bone में, bone marrow में या किसी भी connective tissue में cancerous infection होता है तो उसको sarcoma कहते हैं इसके अलावा melanoma होता है जो की skin cell cancer कहलाता है जब आपका melatonin pigment या melanoma melanin बनाने वाली layer आपकी skin की cancerous होती है तो उसको melanoma कहते हैं और इसी प्रकार से और भी कई प्रकार के cancers होते हैं समस्या गंबीर है साथियों यहाँ वीडियो बनाते वक्त हमको भी थोड़ा सा केस्ट हो रहा है बोलने में लोगों के जो मरीज हमारे सामने आते हैं उनके चेहरे याद आ जाते हैं उनके परिजनों के याद आ जाते हैं तो थोड़ा सा यह वीडियो हमाई लिए बना पाना कठीन है लेकिन मैं फिर भी समाज के हित में परियास करूंगा कि जिन भी साथियों के परिवार में रिष्टेदारी में कहीं पर भी इस तरह की बिमारी है उनको हमियोपेथिक के माद्यम से जो आराम दिया जा सकता है वहाँ दिया जाएं और साथियों घबडाने की कोई आवसकता नहीं अगर समस्या होती है तो समधान भी होता है हम आपको बताएंगे कुछ कारगर हो नियुपेथिक दवाएं जो आपको विबिन परकार के कैंसर्स में लाब देंगी लेकिन साथियों दवाएं बताने से पहले यहाँ आपको अवस्थ बता दें यहाँ वीडियो आपकी जानकारी के लिए है कोई भी दवा बिना कुसर चिकिसक से पूछे ना ले तो कि मर्ज गंबीर है और उसके इलाज में भी वही गंबीरता होनी चाहिए तो चलते हैं साथियों सफर पे जिस पे आपको बताते हैं कुछ कारगर साथियों इसोफेगस या फूट पाइप का जो कैंसर होता है वहाँ भी एक बहुत कौमन प्रकार का कैंसर होता है हमारे क्लिनिक पे जब मरीज आते हैं या यूँ कहें कि हम समझते हैं जो तबार इसको कैंसर का कोई भी पेसेंट उसको ट्रीट करने के शुरू करने की वहाँ इस कारिनम इस कारिनम 1 एम की एक खुराग आप मरीज को इसोफेजल कैंसर का इलाज शुरू करने में दे सकते हैं और उसके 24 घंटे बाद आप सुराइनम 200 की एक खुराग दे सकते हैं और उसके 12 गंटे के बाद आप मेडोरीनम 200 के एक खुराक दे सकते हैं मेडोरीनम 200 के 12 गंटे बाद हम लोग टूबर कुलिनम वनियम की एक खुराक मरीज को देते हैं और इसके 48 गंटे बाद, 48 आवर्स के बाद हम लोग इसो फेजल कैंसर का टीटमेंट शुरू करते हैं इसो फेजल कैंसर में साथ यो एक बहुत important symptom आता है कि मरीज को हिस्ट्री होती है पेट में gas की, पेट में गुर्गाहट की और उसके flatus और digestive trouble होते हैं तो अगर ऐसी symptom मरीज में हो और उनको इसो फेजल कैंसर हुआ हो तो इसको ठीक करने की होमियोपेटी में बहुत अच्छी दवा है लाइको पोडियम कलवेटम लाइको पोडियम 30 पावर में दो दो पून दिन में तीन बार ऐसे मरीज को दी जा सकती है जिसको इसो फेजल कैंसर हो और उनको lower abdomen gastric ailments की हिस्ट्री रही हो ऐसे केस में लाइको पोडियम बहुत अच्छा काम करेगी लाइको पोडियम का एग्रावेशन दोपहर में या शाम को दो से चार बजे तक होता है एक symptom साथियों आता है मरीज को isofagial cancer है और खाना उसके गले से नीचे नहीं उतर रहा है खाना गले में अटक रहा है अगर यहाँ symptom हो कि उसको sphinter like throat sensation मैसूस हो रहा हो गले में और वो खाना पा रहा हो तो उसको ठीक करने की हुमियोपैती में बहुत अच्छी दवा है पहली दवा है कोनियम जिसकी तीन फुराक आप उसको पच-पच मिनिट के फासले पर वीकली दे दे दूसरी दवा है आर्जिंटम नाइटिकम आर्जिंटम नाइटिकम का पेशिंट बहुत नर्वस भी होता है तो आप आर्जिंटम नाइटिकम 30 पावर में 2-2 बून मरीज को दे दे तीसी दवा है जलसीमियम अगर मरीज को बहुत ज़्यादा वीकने से और गले में उसके कुछ अटक रहा है तो आप जलसीमियम सेमी परवाईनम 30 पावर में 2-2 बार मरीज को 2-2 बून दिन में 3 बार दे दे और चौति दवा है कास्टिकम कास्टिकम 30 पावर में 2-2 बून दिन में 3 बार आप मरीज को दे दे अगर उसके थ्रोट में रूखा पने और खाना नहीं उतर रहा है और पांचवी दवा है साथियों पांचवी दवा है जब उसके थ्रोट में नीचे कुछ ना उतर रहा हो हीपर सलफर अगर सुबह के वकट उसको जादा दिक्त होती हो तो हीपर सलफर 30 पावर में 2-2 पून दिन में 3 बार दे दे इससे उसके थोट के कैंसर को कंट्रोल होने में हेल्प मिलेगी एक सिम्टम साथियों इसोफेजल कैंसर में आता है कि मरीज को उपरी हिस्से में पेट के उपरी हिस्से में गैस बनने की हिस्ट्री रहती हो 20-30 पावर में 2-2 पून दिन में 3 बारे से मरीज को दी जा सकती है इसको गैस उपरी हिस्से में बनती हो जादा और उनको इसोफेजल कैंसर हो गया हो एक सिम्टम साथियों आता है कि मरीज को लिवर की दिक्कत रही हो इस्ट्री रही हो एलमेंट्स रहे हो और उनको इसोफेजल कैंसर हो गया हो तो गर यहां सितियों साथियों कि मरीज को हिस्ट्री रही हो गैस बनने की और लिवर की दिक्कत की लिवर एलमेंट्स की तो उसी सिती को ठीक करने की होमियोपैथी में दबाय है हाइड्रेस्टिस कैनेडेंसिस हाइड्रेस्टिस कैन का मदट इंचर दस बूद चार बार आप हरू सो इसोफेजियल कैंसर के पेशेंट को दे सकते हैं जिनको की लिवर एलमेंट्स की रिक्कत की हिस्ट्री रही हो एक सिम्टम सातियों आता है कि किसी को IBS की इरिटेबिल बावल सिंड्रोम की रिक्कत रही हो और उनके इसोफेजियल कैंसर हो गया हो इरिटेबिल बावल सिंड्रोम यानि कुछ भी खाया तो motion जाना पड़ा, potty जाना पड़ा तो अगर यहाँ symptom की खाने के बाद मरीज को तुरंथ motion के लिए जाना पड़ता हो तो उसको ठीक करने की होमयोपैथी में उस case में isofagial cancer को ठीक करने की होमयोपैथी में दो बहुत अच्छी रवाएं हैं पहली दवा है मर्क solubilis 30 जो आप उसको दो दो बून दिन में तीन बार दे दें और दूसरी दवा है सिंकोना ओफिस्नेलिस 30 पावर में इसकी भी दो दो बून दिन में तीन बार आप ऐसे isofagial cancer के मरीज को दे दें अगर यह सिती हो साथी हो तो इससे सिती को ठीक करने के होगी हो पैथी में बहुत अच्छी दवा है सल्फर आप ऐसे मरीज को सल्फर वनियम की एक खुराग पच-पच मिट के फासले पर वीकली दे सकते हैं इससे उनका कॉस्टिपेशन भी दूर होगा और isofagial cancer की जो परिशानी है वो भी दूर होने में मदद मिलेगी यह साथियों कोई दवाएं थी आपके इस्टजन, परीजन, किसी मित्र या समाथ के किसी भी व्यक्ति को रहा देने की एक शंखला की है हो सकता है या दवाएं 100% सही ना कर पाएं अगर final stage में cancer पहुंच गया है लेकिन ये दवाएं आपके मरीज को रहा जरूर देंगी ऐसी मेरी सोच है, ऐसा मेरा विश्वास है मेरा फर्द ही ऐसा आती हो, homeopathy में जो कुछ available है वो आपके सामने रखते निश्चित रूप से आपने इस वीडियो को तभी क्लिक करा होगा जब आपके किसी जानने वाले में यहाँ समस्या होगी और यही मेरा प्र्यास है और इसी लिए मैं यहाँ वीडियो आपके सामने लाया हूँ कि homeopathy के डाइरे को at least आपके सामने लगतों दवाएं साथ यह निश्चित रूप से बहुत कारगर है लेकिन मैं आपसे निवेदन करूँगा कि दवाएं हमेशा कुसल्ची की सक्सी सलहा से उससे प्रिस्क्राइब कराके ही नीचेगा मन में कोई कवरी हो तो वाट्सेप करिएगा हमारे वाट्सेप नंबर पे मैं कोशिस करूँगा आपकी बात का जवाब दे सकूँ निवेदन करूँगा साथियों कि यहाँ समाजित का वीडियो है जिस मर्ज से 9 लाख लोगों की मौते हो रही हो वहाँ वीडियो कम इंपार्टेंट नहीं हो सकता और कैंसर ऐसी बिमारी जिससे 9 लाख मौते हो रही है 19 लाख लोग कैंसर से 2020 तक ग्रसित हो चुके हैं और 7.500 लाख लोग इससे ग्रसित हो रहे हैं और साड़े बारा पर्सेंट ग्रोथ रेट पर यहां बिमारी पढ़ रही है तो इन चीजों के अगर आपको मेरी संदेश आपके जहें तक पहुँच रहा हो तो अपने वीडियो को शेयर करिएगा लाइक करिएगा अपने चैनल को आपने सब्स्राइब करा होगा अन्र परीजनों से सब्स्राइब कराईएगा और बेल आइकन क्लिक करके सबसे पहले सबसे नया वीडियो यहीं प्राप्त करते रहेगा डॉक्टर उमंखना हुमियोपेथि क्लिनिक आपकी किसी इस्टजन परीजन जानने वाले को जिसको यहा समस्या हुई है उस दुख में आपके साथ खड़ा है आप हमारे साथ रहे ती देर इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपके मरीज की शीग्र स्वस्थ होने की कामना डॉक्टर उमंग खन्ना होमियोपेथि क्लिनिक करता है होमियोपेथि में जो कुछ पी था वहाँ मैंने आपके सामने रख दिया धन्यवाद कुछाद आपके सामने झापके सामने होमियोपे लाद कर दो कर दो कर दो कर दो